हेलो एवरीवन, हमारा आज का टॉपिक है who are the poor. ये चैप्टर फोर है poverty, class 11th की Economics, Indian Economic Development का। तो you would have notice that in all localities and neighbourhoods, locality मतलब मोहल्ला और नेबरहुड मतलब आस पड़ोस। अब देखिए क्या कह रहा है कि आपने ये नोटिस किया होगा कि आपका चाहे मोहल्ला हो या आपका आस पड़ोस हो, अब गांव में हो या फिर शहर में, ठीक है, there are some of us who are poor and some are, uh, some who are rich. कुछ लोग अमीर होते हैं और कुछ लोग गरीब होते हैं, है ना। तो नीचे की स्टोरी है, अनु और सुधा की स्टोरी दी हुई है, वो आपके एग्जाम्पल्स हैं कि दोनों की ज़िंदगी कैसे चल रही है। तो there are also people who belong to the many stages in between. ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि उनके, ये आप देख सकते हो यहाँ पर स्टोरी दिया हुआ है, तो इनके कंडीशन से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो गुजरते हैं। खैर हमें ये स्टोरी नहीं पढ़ना है क्योंकि स्टोरी पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, हमें समझना है कि आखिर किन चीज़ों की कमी होनी, हो, होती है जिसको poverty कहा जाता है। ऐसे आप सिंपल डेफिनेशन माइंड में रखिए poverty का, लैकनेस ऑफ रिसोर्स, रिसोर्स की कमी होना। अब देखिए पुश कार्ट वेंडर, जो ठेला चलाने वाला है, street cobblers, women who string flowers, फूल बेचने वाली वुमेन, रैग पिकर्स, कूड़ा चुनने वाले लोग, वेंडर्स, बेगर्स, ये सारे एग्जाम्पल्स होते हैं किन चीज़ों के, poor के, ठीक है। And vulnerable groups in urban areas. देखिए वल्नरेबल ग्रुप कहने का मतलब वैसा ग्रुप जो आने वाले साल में गरीब ही रहेगा। मान लीजिए 2022 में गरीब है वो, 2023 में भी अगर वो गरीब ही रहेगा तो उसको हम बोलेंगे वल्नरेबल ग्रुप, ठीक है। तो ये अभी जो हमने एग्जाम्पल पढ़ा ये वैसे लोग हैं जो poor हैं और आने वाले टाइम पर भी गरीब रहेंगे। poor पीपल पजेसेस, अब जो गरीब लोग होते हैं वो, वो, अ, उनके पास थोड़ा बहुत जो है असेट होता है, उनके पास मतलब थोड़ा बहुत रुपया होता है, वो कच्चे मकान में रहते हैं जिसका जो दीवार वगैरह है वो मिट्टी से, ईंटा से, इन सब चीज़ों से बना है, मतलब प्लास्टर से नहीं बनता है। वो लोग बेचारे क्या आप देखोगे कि घास फूस वगैरह छत पर, अ, ढड्डी का छत बना लिया, हो गया, है ना। उसके बाद पुअरेस्ट ऑफ देम, और इसमें से भी जो सबसे गरीब होते हैं उनके पास तो रहने के लिए घर भी नहीं होता, जो कि आप देखते हो रोड पे लोग सोते हैं। गांव में ऐसे लोग जो गरीब होते हैं वो होते हैं, अ, लैंडलेस लोग। गांव में जिनके पास ज़मीन नहीं है उनको गरीब कहा जाता है। तो शहर में जिनके पास कच्चा घर है वो गरीब, और गांव में जिनके पास ज़मीन ही नहीं है वो गरीब। Even if some of them possesses land it is only dry और वेस्ट लैंड। और अगर मान लो किसी के पास ज़मीन हुआ भी तो वो बेकार ज़मीन होगा, ठीक है, मतलब उस पर खेती बाड़ी नहीं होगी, तो वैसे लोग को आप गरीब बोलोगे। Many do not get to have even two meals a day. बहुत सारे लोग को तो दो टाइम का खाना भी नहीं मिलता है, तब भी आप उसको गरीब कहोगे। अगर दो टाइम का खाना नहीं मिल रहा है तो भी गरीब। उसके बाद तो ऐसे लोग जो पुअरेस्ट हाउस होल्ड होते हैं, एकदम गरीब लोग होते हैं, वो तो बेचारे स्टारवेशन का शिकार होते हैं, स्टारवेशन और हंगर। एक मिनट, ओके, अच्छा हाँ, हम लोग स्टारवेशन और हंगर की बात करते हैं ना। तो जिसको भाई, जिसको भुखमरी हो रहा है या जो भूखा रहता है उसको वो, उसको भी आप poor कहोगे, उसको भी गरीब कहोगे। दूसरा, जिसके पास लिटरेसी का कमी है, मतलब जो एजुकेशन जिसको नहीं मिल पा रहा है, जिसका स्किल डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है, जिनको जॉब नहीं मिल पा रहा है, उनको भी आप poor कहोगे। तीसरा, उनका एम्प्लॉयमेंट अनस्टेबल होता है। कहने का मतलब क्या है कि नौकरी कभी मिला कभी नहीं मिला, ठीक है, कभी काम मिला कभी काम नहीं मिला, तो वैसे लोग को भी हम poor कहते हैं। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, हमने इन लोगों को पढ़ा कि ये लोग poor हैं, गरीब हैं। उसके बाद हमने पढ़ा शहर में जिनके पास कच्चा जम, कच्चा घर है वो गरीब हैं। उसके बाद हमने पढ़ा कि गांव में जिनके पास ज़मीन ही नहीं है वो गरीब हैं। उसके बाद हमने पढ़ा कि जिनको दो टाइम का खाना नहीं मिल पा रहा है वो गरीब हैं। जो स्टारवेशन का शिकार हो रहे हैं, हंगर का शिकार हो रहे हैं, वो गरीब हैं। जिनके पास एजुकेशन नहीं है, स्किल नहीं है, जॉब नहीं मिल रहा है उनको, या जिनका एम्प्लॉयमेंट रेगुलर नहीं है, वो गरीब हैं। तो इन सब में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, वो होती है माल न्यूट्रिशन, जिसको कुपोषण कहा जाता है। कुपोषण खाना सही से नहीं मिलने के वजह से होता है, दस तरह की बीमारी होती है, that is कुपोषण होना। तो माल न्यूट्रिशन भी अगर किसी को है तो वो भी इंसान poor ही है, ठीक है। और क्या होता है कि गरीब लोगों में आप देखोगे इल हेल्थ, तबीयत ख़राब रहता है। उसके बाद से कुछ कुछ बीमारी तो ऐसी होती है जो कि उनको फिजिकली कमज़ोर बनाती है, है ना। देखते हो आगे आप विकलांग लोग आते हैं, बेगर बेगर जो हैं विकलांग रहते हैं, आपके घर पे आते हैं, है ना, रुपया लेने के लिए, क्या बोलते हैं उनको, बेगिंग करने के लिए, भीख मांगने के लिए। या फिर they borrow from money lenders. गांव में वो क्या करते हैं, अपने ज़मींदार से रुपया अगर कोई ले रहा है, ज़मींदार से मतलब लोन अगर कोई ले रहा है तो वो भी क्या है आपका गरीब है। हाँ जी, मनी लेंडर से जब आप लोन लेते हो ज़मींदार वगैरह से, तो वो आपको काफ़ी हाई इंटरेस्ट रेट पर देता है, जिसकी वजह से इंसान पर कर्ज चढ़ जाता है। कर्ज चढ़ जाता है तो भाई अगर किसी पर कर्जा चढ़ रहा है तब भी वो गरीब है। दूसरा, poor जो है वो हाईली वल्नरेबल होता है, मतलब हमेशा गरीब नहीं कहते वो कि गरीब हमेशा गरीब होते जाता है और अमीर हमेशा अमीर, वही वाला सिचुएशन। दूसरा भाई वो एक्सप्लॉइटेड बहुत ज़्यादा होते हैं गरीब लोग, देखोगे, क्योंकि गरीब है ना, अगर वो बोलेगा कि हम इतने कम रुपये पे काम नहीं करेंगे तो बोलता है ठीक है जाओ, नहीं करोगे तो बहुत लोग हैं काम करने के लिए, इसलिए वो नेगोशिएट भी नहीं कर सकते हैं, तो उनका एक्सप्लॉइटेशन होता है। दूसरा, जो गरीब होते हैं उनके घर में इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं होती है, उनके घर में जो लकड़ी वाला कोयला है ना वो जलता है, ठीक है, मतलब उनका गैस चूल्हा ये सब नहीं होता है, काव डंग जो होता है, गोईठा वोईठा, उन सबसे चलता है। उसके बाद उनके पास पानी पीने का भी साफ़ पानी नहीं होता है।
वहाँ पे जेंडर इनइक्वलिटी बहुत ज़्यादा होती है। जेंडर इनइक्वलिटी कहने का मतलब मेल को ज़्यादा नौकरी दिया जाता है, फीमेल को नहीं दिया जाता है। एजुकेशन की भी कमी होती है, फैमिली के अंदर डिसीजन मेकिंग फीमेल नहीं सिर्फ और सिर्फ मेल करते हैं। जो गरीब औरत होती हैं उनको, उनके ऊपर कोई ध्यान नहीं देता है, स्पेशली उनके प्रेगनेंसी के टाइम पर। उनके जो बच्चे होते हैं वो भी बहुत मुश्किल से सर्वाइव कर पाते हैं और बहुत मुश्किल से वो हेल्दी पैदा होते हैं। तो economist identify the poor on the basis of their occupation and the ownership of asset. Economist, अभी तो हमने इतने सारी चीज़ पढ़ी कि इतने सारी चीज़ हो अगर किसी के साथ हो रहे हैं तो वो poor कहलाएंगे, लेकिन इकोनॉमिस्ट का अपना तरीका है poor कहने का किसी को, और वो तरीका है कि इकोनॉमिस्ट जो है वो लोगों को उनके ऑक्यूपेशन और उनके असेट्स के बेसिस पर poor कहते हैं। वो इकोनॉमिस्ट क्या बोलते हैं कि rural poor work main, mainly as landless agricultural labours. जो गांव के जो गरीब हैं उनका मानना है कि अगर कोई किसी और की ज़मीन पर, गांव में किसी और की ज़मीन पर जाकर खेती बाड़ी कर रहा है तो वो गरीब कहलाएगा। दूसरा, उनके पास या तो बहुत कम ज़मीन होनी चाहिए खेती बाड़ी करने के लिए, बहुत कम, अगर बहुत कम ज़मीन, ये असेट में आ गया। ऑक्यूपेशन में अभी ये वाला पार्ट है, ऑक्यूपेशन में दूसरे की ज़मीन पर काम करना, और ओनरशिप असेट का कि बहुत कम ज़मीन, अगर बहुत कम ज़मीन है या फिर ज़मीन है ही नहीं उनके पास तो भी वो क्या कहलाएंगे, गरीब ही कहलाएंगे। तो ये लोग क्या करते हैं, बहुत सारे नॉन एग्रीकल्चरल जॉब्स करते हैं, जैसे कहीं ढाबा में काम कर लिया, किसी, अम, शादी में खाना वाना बनाने का काम कर लिया, ये जो भी हो। तो jobs and tenant cultivators with small land holdings, तो या तो वो टेनेंट होंगे, टेनेंट कल्टीवेटर है ना, उनके पास बहुत कम ज़मीन होगी। तो इन सारे फैक्टर्स पर इकोनॉमिक्स जो है नम-, अ, poor को डिफाइन करते हैं। अर्बन poor, अब अर्बन शहर के बात की जाए तो अर्बन poor क्या है, ये जो रूरल poor थे, गांव में जो गरीब थे, वही माइग्रेट होकर आते हैं अर्बन एरिया में। किस लिए भाई? एम्प्लॉयमेंट के लिए, ताकि उनको अच्छा एम्प्लॉयमेंट मिल सके, अच्छी ज़िंदगी जी सकें वो लोग। तो यहाँ पर वो लोग बहुत सारे कैजुअल जॉब्स करते हैं, छोटे मोटे जॉब्स करते हैं, जो कि आप देख सकते होगे रोड साइड पर बहुत सारे लोग क्या कहते हैं <clears throat> अपना अपना ठेला वगैरह दुकान लगा के बैठे रहते हैं, है ना, सामान बेचने के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हो मेजोरिटी यहाँ पर आपको एग्रीकल्चरल लेबर जो दिख रहे हैं, ये लोग देखो एक ही फील्ड में कितने सारे लोग काम कर रहे हैं। इसको डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट भी कहते हैं, जो कि हमने क्लास नाइन्थ के इकोनॉमिक्स में पढ़ा था। अच्छा, poverty का एक क्या है कि एक कुछ दो स्कॉलर का डिस्कशन दिया हुआ है यहाँ पर। एक है शाहीन रफ़ी खान और एक है डैमियन किलेन। इन्होंने poor, poverty के कंडीशंस को कुछ रखा है। वो क्या है कि poverty मतलब हंगर, poverty मतलब हंगर, poverty मतलब बीमार होना, और poverty, देखिए आप बीमार हो, आप इलाज नहीं करवा सकते हो, that is the condition of poverty. Poverty basically क्या है? कंडीशन है, हालात है इंसान का। अगर इंसान को भूख लगा, भूखा है इंसान, तो उसकी हालात poverty कहलाएगी। बीमार है, इलाज नहीं करवा पा रहा है तो poverty कहलाएगी। उसके बाद स्कूल नहीं जा पा रहा है, जानता नहीं कि कैसे पढ़ना लिखना है, तो भी poverty कहलाएगी। जॉब नहीं मिल रहा है तो भी poverty. फ्यूचर के बारे में उसको डर है कि पता नहीं खाना एक दिन का मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा, that is poverty. उसके बच्चे बीमार पड़ते हैं, बच्चे का मौत हो जाता है बीमार की वजह से, that is poverty. या फिर पानी सही नहीं मिल रहा है, साफ़ नहीं मिल रहा है, तो वो सिचुएशन भी poverty का कहलाएगा। पावर नहीं है, पावर सप्लाई, बिजली बत्ती, तो वो भी poverty. आप अपने आप को रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे हो, आपको आज़ादी नहीं है, तो वो भी poverty. बेसिकली आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें रिसोर्स है, जो कि मैंने स्टार्टिंग में बहुत शॉर्ट में डिफाइन कर दिया। तो ये चूँकि ये सारी चीज़ें रिसोर्स है, इसलिए मैंने कहा लैकनेस ऑफ रिसोर्स। तो <laughs> मेरा भी अपना डेफिनेशन हो गया, इन लोग का तो अपना अपना डेफिनेशन है ही, मेरा भी अपना डेफिनेशन हो गया कि lackness of resource. Anyways next topic हम स्टार्ट करेंगे, poor पीपल को पहचाना कैसे जाए, आइडेंटिफाई कैसे किया जाए। ठीक है, अभी तक हमने देखा कि poor पीपल होते कैसे हैं, एक हमने जनरल व्यू देखा और दूसरा इकोनॉमिस्ट के व्यू से देखा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।